जो इरादे का पक्का हो और दिल उसको दो जो सूरत से नहीं दिल से अच्छा हो इस पश्ट बोलने वाला वैक्ति एक अच्छे काटे की भाती होता है इसमें थोड़ी देड के लिए धर्द जरूर होता है लेकिन फाइदा जिंदगी भर रहता है अगर आप किसी को एक बार माफ करते हो तो आप समझदार हो अगर आप उस वैक्ति को दूसरी बार भी माफ करते हो तो बहुती नरम दिल हो लेकिन आप उस वैक्ति को तीसरी बार माफ करते हो तो आप दुनिया के सबसे बड़े बेवकूफ हो जीवन की सबसे महंगी चीज है आपका वर्तमान जो एक बार चला जाए तो फिर पूरी दुनिया की संपत्ती देखर भी उसे हम खरीद नहीं सकते हमें हमारे विचार ही बनाते हैं इसलिए सब्दों पर नहीं अपनी सोच पर ध्याओं दो विचार हमेशा जिन्दा रहते हैं धर्ती पर जिस परकार मौसम में बदलाव आता है उसी परकार जीवन में सुक दुख आता जाता रहता है बुराई तो तुमें हजारों की भीड में भी ढून लेगी ठीक उसी परकार जैसे गायों की जून में भचणा अपनी मा को ढून लेता है परंतु जो बंसी वाले को दिल से मानता है वह बुराई में भी अच्छाई को ढूल लेता है जाद हसने और बोलने वाला वैक्ती अगर चुप हो जाए तो समझ लेना चाहिए कि वह भीतर से टूर चुका है कभी भी स्वेम पर घमंड मत करना पत्थर भी भारी होकर पानी में अपना वजूद खो देता है अगर इस्वर तुम्हें जादय परतिक्छा करबा रहे है तो हो सकता है जितना तुमने मांगा है उससे वो कहीं जादा देने वाले है अरे गुजर जाएगा ये दौर भी जरा सब्रतों का खुसियां ही नहीं रुकी तो गम की क्या उकात है जब मन परिसान हूं तब कु सब अपना सा लगता है सिर्फ बातों से औरों के लिए जीते थे तो किसी कुछ सिकायत नहीं थी थोड़ा सा अपने लिए क्या सोचा जमाना दुस्मर बंबेला जिन्दगी का तजुर्वा कि छोटा आदमी बड़े मौके पर काम आ सकता है और बड़ा आदमी छोटी सी बा पर यकीन करना सीथा धरवाजे छोटे ही रहने दो अपने मकान के जो जुख कर गया समझो वही अपना है इस स्वर में आसता है तो मुस्किलों में भी रास्ता है जो ज्यानी होता है उसे समझाया जा सकता है जो अज्यानी होता है उसे भी समझाया जा सकता है परन्तु जो अभिमानी होता है, उसे कोई नहीं समझा सकता, उसे सिर्फ वक्त ही समझाता है। अरे कैसे करो भरोसा, गैरों के प्यार पर, आज कल तो अपने ही मजा लेते हैं, अपनों की हार पर, जब बात ज़र्वत की हो, तो जुबान सब की मिठी हो जाती है। जितने सचे रहोगे, उतने ही अकेले रहोगे। जब भी जिन्दगी आपको रुला दे, तो समझ लेना, जिन्दगी आपको रुला नहीं रही, आपको सिखा रही है। मतलब की बात तो सब समझ लेते हैं, लेकिन बात का मतलब बहुती कम लोग समझ पाते हैं। किसी पर जादे नराज होने से बहतर है कि अपने जीवन में उसकी एहमियत कम कर दू, सब कुछ जानते हुए भी, अगर आप गलत को गलत नहीं कह सकते, तो आप अपने हक के लिए भी नहीं लड़ सकते, खुस रहना चाहिए, बाकी तो सब चलता रहेगा, कोई भी अपना बि खुसी भूल जाए, उस इंसान से जादा आपका अपना कोई नहीं हो सकता, जिन्दगी में धीरे चल कर कभी भी नहीं रुके, तो यकीन मानिए, आप सब से तेख चल रहे हैं, आप किसी वैक्ति को बरसों में इतना नहीं जान सकते, जितना की एक बार उसे क्रोध की स्तित गलती में देख कर जान सकते हैं, जब लोग रास्ता अलग करने का फैसला करते हैं, तो सबसे पहले बादचीत करना कम कर देते हैं, गलती हर इंसान से होती है, लेकिन गलती सुधारता वही इंसान है, जो साफ दिल का होता है, और रिस्तों को खोना नहीं चाहता, क्रोध दोरत हैं वहां दिखाना भी चाहिए नहीं तो गलत करने वालों को एहसास ही नहीं होगा कि वो गलत कर रहा है और वो आपके साथ हमेशा वैसा ही बैवार करता रहेगा अनुरव कहता है कि किसी एक पर पूरा भरोसा करके देखिए आपको वहे इंसान किसी पर भरोसा ना करने का सबक सिखाएगा एक बात बिलकुल सच है कि नए लोगों के साथ हम चाहे कितने भी खुस हो लेकिन जब वो दिल दुखाता है तो पुराने ही आद आते हैं तोड़ कर जोड़ लो हर चीज दुनिया में हर चीज की मरमत हो सकती है सिवाए विश्वास के एक बार विश्वास तूट जाए तो कभी वापस नहीं जुड़ता सच्चा सनेह करने वाला केबल आपको बुरा बोल सकता है कभी आपका बुरा नहीं कर सकता क्योंकि उसकी नाराजगी में आपके फिक्र और दिल में आपके परती सच्चा सनेह होता है माफ्री के हकतार गलती करने वाले होते हैं चालाकी करने जीवन भर खुस रहना है तो खुद को ऐसा बनानों कि कोई आपके साथ हो या ना हो आपको किसी चीज का दुख नहीं होना जाए इंसान इसलिए अकेला हो जाता है क्योंकि अपनों को छोड़ने की स्लाह गहरों से लेता है जमीन अच्छी हो खाद अच्छा हो परंतु अगर पानी खारा हो तो फूल खिलते में भाव अच्छी हो करम भी अच्छी हो मगर वानी खराब हो तो संबंध कभी टिकते में अपना इमान और धर्म बेचकर कमाया गया धन अपने किसी काम का नहीं होता है अंत में उसका अध् गहरा होता है, इस्वर उतना ही करीब होता है, कभी उसको नजरंदाज ना करें, जो तुमारी बहुत परवाह करता हूँ, वरना किसी दिन तुम्हें एहसास होगा, कि पत्थर जना करते हुए, तुमने धीरा बवा दिया, जितना आप जिंदिगी में व्यस्त रहोगे, उतना ही देखना मस्तर होगे, भात कडवी है, मगर सत्ती है, जवरत परने पर लोग बिना रिष्टे के रिष्टे बना लेते हैं, और जवरत खत्म होने के बाद, बने हुए रिष्टों से भी मुह मोड लेते हैं, जिंदिगी में मित्र और चित्र अगर दिल से बनाओगे, तो उनके रंग जरूर निखर के आएंगे, जो समझ ना सके, उसके साथ समझोता ना करो, इससे अच्छा अकेले रहो, कम से कम सुकून इस बात का रहेगा, कि कोई है ही नहीं, तो समझेगा कौँ, आज का लोग दिल से दी हुई इज़त से खुस नहीं होते, दिखावे की चापल सी करने वालों से गरब महसूस करते हैं, विश्पास करें, परन्तू मां और इस्वर के सिभा किसी पर नहीं, लुट जाने के बाद चाहे कसूर किसी का भी हो, बात वहीं सुरू करता है, जो बेहद प्रेम करता है, भले ही जिंदगी में अकेले रह लेना, लेकिन जबरदस् किसी से रिस्ता निभाने की जिद मत करना अगर आस्मान वाले के साथ आपका रिस्ता आच्छा है तो जमीन वाले आपका कुछ नहीं बिगार सकते सापों के दाथ में, बिच्छू के डंक में और इंसान के मन में गितना जहर भरा है कोई नहीं बता सकता इनसे हमेशा साबधान रहे सत्ति को सिद्ध करने के लिए किसी भी जिद्ध करने की जड़त नहीं क्योंकि सत्ति खुद सही समय पर स्वयन सिद्ध हो जाता है जिन्दगी में दो चीजों का कभी घबंद मत करना पैसा और सूरत गरीबी आते देर महीं लगती परते हुए हाथ सनमार्ग पर चलते हुए टाय और सत्य से जुड़ी हुई जीव इस्वर की पसंदिदा चीजे है अगर आप सही हो तो गुस्सा होने की आपको जवरत ही नहीं है पर अगर आप गलत हो तो आपको गुस्सा होने का हक ही नहीं है धोके में जीने से अच्छा है अकेली जीव, सुकून से जीव अपने आप पर भरोसा रखो तुम्हारा किस्सा एक दिन जरूर कहानी बनेगा मजाक और पैसा, सोच समझ कर उराना चाहिए संगर से जीवन है, इस से ढरना नहीं, लरना सीखो एक बार मींद तूटेगी तूचलेगा लेकिन कभी अपने सपने मत तूटने बेगे आप कितने भी बड़े बन जाएगे यदि आपके अंदर इंसानियत नहीं है तो सब बेकार है जो करना है, खुद करना वक्त के भरोसे बैठने से भी धोखा मिल सकता है जिन्दगी का एक उसूर बना कि तुम्हारे इज़त जो नहीं करता उसके पास कभी नहीं जाना क्योंकि जीवन में क्या होगा या तो कुछ अच्छा होगा या बढ़ा होगा जो भी होगा हमारे करमों कहीं फ़ल होगा जिस परकार दिया तेल के बिना नहीं जन सकता इसी परकार मनुष्य से भगवान की किरपा द्रिष्टी के बिना जीवन में सफल नहीं हो सकता जीवन में कोई भी काम करने से पहने एक बार भगवान का स्मरन करना जरूरी है कि मैं जो करने जा रहा हूँ वो भगवान को स्विकार होगा या नहीं ऐसा करने से आप जीवन में कोई गलत काम नहीं करेगे किसी का भला नहीं कर सकती तो बुरा भी मत करो यदि सम्मान नहीं कर सकती तो बेवज़ा अपमान भी मत करो तुम जिसकी जितनी परवा करोगे उतनी तकलीफ पाओगे और जिस दिन तुम लोगों की परवाद करना छोड़ दोगे लोग तुमें तकलीफ देना छोड़ देंगे क्या लेकर आये हो और क्या लेकर जाओगे ये जीवन दो दीम का मेला है एक दिन सब यहीं छोड़ कर जाओगे समझदार वेक्ति कभी बदले की भाबना नहीं रखता क्योंकि वह जानता है भगबान सही कर्म और सही समय आने पर सब का हिसाब करते हैं जबर्दस्ती मत मागना जिंदिगी में किसी का साथ कोई खुद चल कर आए उसमें खुसी कुछ औरी होती है संगत का विसेश धिहान रखे क्योंकि सफलता हमेशा अच्छे विचारों से आती है और अच्छे विचार अच्छे लोगों के संपर्क से आती है या तो चुप रही है या फिर ऐसे सब्द बोलिये जो मौन से ज़्यादा कीमती हो सत्य अपने लिए रखना प्रेम दूसरों के लिए करूना सब के लिए रखना यही जीवन का वियाकरन है फूल कितना भी सुन्दर हो तारीफ खुसबू से होती है इनसान कितना भी बड़ा हो कदर उसके गुनों से होती है एक बार एक गौम एक सादू रहता था जो भगवान पर भहुत विश्वास रखता था एक बार की बात है वह सादू पेड़ के नीचे बैठा था और भगवान को याद कर रहा था और आचानक ही वहां बाढ़ा गई चारों तरफ पाने ही पानी था सब लोग अपने आपको बचाने के लिए उपर पहार की तरफ भागने रहे उनमें से एक आदमी ने देखा इस हालत में सादू जी भगवान की तपस्या कर रहे है और सोचा कि ये अपने आपको बचाने के लिए कहीं क्यों नहीं जा रहे है तो उसने उस सादू सो बोला अरे आप क्यों नहीं जा रहे हो आप मेरे साथ उपर पहार की तरफ चलो नहीं तो डूप जाओगे सादू बोला अरे हमें क्या होगा मैं भगवान के तनी तपस्या करता हूं कि मुझे कुछ नहीं हो सकता भगवान खुद मुझे बचाने आएंगी धीरे धीरे पानी सादू के कमर तक आ गया और अब लोग वहां से नौल लेकर निकलने लगे उनमें से एक ने सादू से कहा अरे पानी आपके कमर तक आ गया है आप हमारे साथ चलिए सादू ने कहा नहीं नहीं भगवान मुझे खुद बचाने आएंगे और वो नाव वाला भी वहां से निकल गया कुछ देर बाद पान इतना बढ़ गया कि साधू के सर तक पहुँच गया अब लोगों को बचाने के लिए हेलिकॉप्टर से निकालने लगे एक हेलिकॉप्टर साधू के पास आया जो कि आखरी हेलिकॉप्टर था सादू के पास नीचे रस्ती फिकी और बोला इसे पकड़ो और उपर आ जाओ नहीं तो आप डूब जाओगी या आखी हेलिकाप्टर है और आपके पास में कोई दूसरा रास्ता नहीं है बचने के लिए सादू ने कहा ये रस्ती आप वापस खीच लो और चले जाओ मुझे भगवान के उपर भरोसा है वो मुझे बचाने जरूर आए पानी काफी उपर आ गया और पेर भी डूब किया और सादू की भी दूबने से मौध हो गया मरने के बाद सादू भगवान के पास गया और बोला कि है भगवान मैंने आपकी पूरी जिंदगी तपस्या के पूरा जीवन आपकी अराधना करने में लगा थी फिर भी इतने भरोसे के साथ इंतजार किया कि आप मुझे बचाने आओगो लेकिन वहां मेरी दूब कर मौध हो गया और आप नहीं आए ऐसा कि भगवान बोले मुर्ख इंसान एक बार नहीं तीन बार आया था मैं इसी तरह से जिंदगी में हमें उपरवाला बहुत से मौके देता है लेकिन हम सब मौके को धुकरा कर पता नहीं किस चीज का इंतजार कर रहे होते हैं योवो होगा तभी मैं करना इस बात पर अड़े रहने से एक वक्त के बाद वो मौका हाथ से निकल जाता है और हम कुछ भी नहीं कर पाते हैं तो हमें किसी भी अच्छे समय का इंतजार नहीं करना चाहिए जो भी करना है आज और अभी से करना सुरू कर देना चाहिए दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही इस वीडियो को बोलते वक्त मेरा गला वैठा हुआ था लेकिन आप लोग इस चैनल को और वीडियो को इतना प्यार देते हैं इसलिए मुझे ये वीडियो बनाना पड़ा अगर मेरी आवाज आप लोगों को पसंद नहीं आई इस बात तो उसके लिए मैं चमा चाहता हूँ तो मिलते हैं अगली वीडियो में अपना ख्याल रखिएगा जैसरी कुष्ण